जब भी आप लोग कहीं देखते होंगे पिदूसर सब्द लिखा हुआ तो आपके मन में निगेटिविटी यानि की नकारात्मक तर तो आजाती होई तो सीधा सा मतलब है पिदूसर से कि कोई भी जैसे बायू हुए है फिर चाहा है आपका जल है या फिर आप देखते हैं मिटी है कहीं भी आप देखेंगे कि कोई आवांकी नियुक तब उसमें सम्मिलित हो जाते हैं जो एक तरह से हानिकारक होते हैं तो आप कहदे हैं कि पिदोसन के पारे में, आपने हाली में सुना होगा कि State of Global Year 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भाई पिदोसन भारत का सबसे बड़ा स्वास्त जोख्यम है, यानि कि कहने का मतलब है कि भाई पिदोसन के कारण भारत में हर साल लाखन लोगों की मौत होती है और लाखन लोग इससे प्रभावित भी होते हैं, ठीक है? याद रखिए, इस सब के लिए हमें ही जिम्मेदार हैं और आप देखेंगे कि फ्रेलियम समय आप फिर चाहें आपका मैंस हो, इसमें आपके कुश्चन्स बनते रहते हैं हमें साल, और यह ऐसे कुश्चन्स हैं कि आप सोचीं कि आने वाली समय में और प्रोब्लम, और समस्या आएंगी, और आप जानते हैं कि इस्टेट PCS हो, यह आप सिविल सर्विस हो, यह कुश्चन्स बहीं से उठाते हैं, जो एक तरह से आपके द्यानिक जीवन चर्या से जोड़े हो, तो इस तरह के भाई पिदूसर हो गया, आपका मिट्टी हो गया, या पर चाहिए परियावर्ण पर दोसर, जो भी इस तरह की टॉपिक हैं, इन्हें आप लोग पढ़ लेना, परियावर्ण जब भी आप टॉपिक पढ़ते हैं, उस समय भी आप लोग देखते हैं, और इन रिपोर्ड जो हाल में निकलती हैं, इनके आंकडे जरूर आप लोग समलित कर लिया करियेगा, जब भी आंसर आइटेंग करते हैं, एक आंसर प्रभावकारी आपका हो जाता है, हाली में EOS, Waste Health in Impact Institute द्वारा एक पिती विदन प्रिस्तुत किया गया, इस पिती विदन के अरुसाल, इस समय भाई फिदूसंट, आउटोर तथा इंडोर भारत हेतु सबसे बड़ा स्वास्त जोखिम बन चुका है, भारत में बाई पितूसंट जनित बीमारियों से, वर्ष 2019 में लगभग आप देखेंगे, एक दसंबलों सरसट मिलियन लोगों की मित्ती हुई है, और यह कि भी कोविद के फलसरू, लगे लोगडाउन पे बाई पितूसंट कुछ कम हुआ था, फरुन्तु यह है, आप फिर से बढ़ गया है, कहने का मतलब है कि आपने देखा है कि सब कुछ ठप था, बाहन ठपते, उद्योग धंदे ठपते, तो आप समझे कि बाईू कापी एक तरह से सुद्ध हुई है, लेकिन फिर भी आप देखें हैं कि यह सब कुछ चालू हुआ, परिवाद चालू हो गया है, उद्योग या उपन कर देगा, अताह जल्द से जल्द इस पर प्रभावी कारवाई की आवस्दक्ता है इस पर, पिती वेदन के मुख्य बिंदूओं की अगर बात करें, तो 2019 में आउट्डोर और इंडोर पिदूसन के कारण भारत में 1.666 मिलियन लोगों की मितिव हुई है, जो मु पिदूसन के कारण यही बीमारियां आपको हो दिए, इन आकड़ों में आप देखेंगे कि एक लाग, 16,000 सिसू भी आपके सम लेते हैं, यह सबसे जिन्ता जनक कारण भी है, कि जो आप कहते हैं कि हमारा भविस है, युवा हमारे भविस हैं, बच्चे आने वाले बच्चे हमारे भविस होते हैं, इसमें कोई दोहरा भी नहीं है हमारी, क्योंकि आपके बच्चे ही सुरक्चित नहीं है, तो आप सुचिए क्या सुरक्चित हैं, तो आप 1,60,000 कोई छोटी संख्या नहीं है, तो इसमें बच्चे भी सम लेते हैं, इसमें बच्चे भी सम लेते हैं, में कारणों में PM 2.5 सरवाधी उत्तरदाई कारण है जो आधी से अधिक सिसु मित्यू हे तू उत्तरदाई है सिसु मित्यू के अन्ने कारणों में सॉलिड फ्यूल चार को लित्यादी कत्रियों मुख है आप सोचिए कि हम लोगों ने जो करम करें उसकी भुकतान एक तरह से कौन कर रहा है जो आने वाली हमारी पीडी है सिसु है मतलब आप सोचिए बच्चे है बच्चों का तो कोई एक दान एह नहीं है न बाइव के दूसर में लेकिन उने भी साथ में बगतना पड़ रहा है एक कहावत है अच्छी कि गहूं के साथ घुन पिष्ट जाता है जब आप देखते हैं कि गहूं को आप लोग जाते हैं चक्की पर निकलवाने के लिए आठा तो उसमें जो गहूं में घुन होते हैं जो चोटे-चोटे जीव होते हैं वो भी पिष्ट आते हैं तो वही है कि बच्चे मतलब करम एक तरह से गलतिया हम लोगों की है और उसमें भुगत कौन रहा है आने वाली हमारी पीडी संपूर विष्ट में 83.2 माइक्रो ग्राम घनमीटर के साथ भारत सरवादी पितिवेक्ति फिदूसंट एक्सफोजर का सामना कर रहा है और उसके उपरान करम सा नैपाल तथा नाइजर है यानि कि भारत पहली नमबर पर है उसके बाद देखेंगे नैपाल और फिर आपको नाइजिरिया देखने को मिलेगा ऐसे देश जहां जनसंट क्या कम है वहां विदिवेक्ति फिदूसर एक्सफोजर आठ माइक्रो ग्र करें लावजसर के साथ वाई पिदूसर तो इस समय जहां भारस है शंपर बिसमें खुरान संकट से जूज रहे हैं ऐसे में वाई पिदूसर का अढ़ना अध्येंती चिर्ट-जना वाहिए पिदूसर कोरोना के पिती लोगों की सो बेद्धा को बढ़ा देगा, क्योंकि कोरोना से ही हो रही ही मिठ्टियू मेहिदय तो था लंक्स की कमजोरी बड़ा कारण है, आप देखेंगे कि कोरोना होता गई लोगों को है, और देख रहे हैं आप लोग की अब मिठ्टी उदर हमेशा कम रही है इसकी, क्या रहता है कि आप में कमजोरी पहले से आप बीमार हैं आपका मतलब हार्ट में कमी है, या आप देखें कोई कमी है तो आप लोग वो कुहानी पहुचा सकता है, आपका अगर दमदार है एक तरह से आपके यह तो आपको कोई हानी नहीं पहुचेगी, इसके लिए एक सीधी सी बात और बताओं आप लोगों को, कि आप देखें कि हमारी आर्मी तगडी है, एक तरह से हल देस हमारा सपोर्ट करते हो हमारे जेस में एक टरह से नहीं गुष्ट teaching, आप सोचिए कि पाकिस्तान अगर हमारी आर्मी कमजोर होती तो पाकिस्तान कभी भी अंदर आ जाता है, तो इसी तरह से एक तरह से हम आर्मी जो हमारी है इसे मांग लीजे अपना सरीर और जो वाइरस है इसे मांग लीजे पाकिस्तान तो आप जब तक भावी नहीं होने देंगे अपने उपर सरीर में तब तक वो कुछ नहीं उखाड पाएगा ठीक है यक भी भाई पी दूसर से भारत में लगवग एक लाग से अधिक मीत्यू तथा लगवग 7.5 मिलियन लोग संकिमत हो चुके हैं यगी भारत के लोगों की कोरोना के पिती रिकवरी रेट अधिक है परतु भाई भी दूसर इस रिकवरी रेट को कम कर सकने में सक्षम है ऐसे मैं भारत दोरी संकट का सामना कर रहा है एक बात आप लोगों उसे और बता था हूं देखिए आप लोग देखते हों में चुनाओ है और काफी भीड हो रही है कोई सोचल डिस्टैंसिंग का पाला नहीं किया जा रहा है कोई मास्क नहीं लगा जा रहे है तो मुझे लगता है कि टेश्टिंग कम हो चुनाओ है और वीड इतनी हो रही है कि अगर सोची एक ब्यक्ति को भी उसमें से होगा तो लाखों लोगों फैल गया होगा लेकिन अब टेश्टिंग बिल्कुल कम करती है आपके मन में आता होगा कि क्या है आफिर बाई पिदूसन जो सब्द हमेशा चर्चा में बना रह सब्सक्राइब करता है बाई बाई बिभेन गैसों का मिस्तरान जिसमें आप देखते हैं अखिक 78% नाइटोजन 21% ऑक्सिजन और 0.93 और 0.03 कारबन डाई ऑकसाइड और सेस में आप नियोन केप्टॉन हिलियम हाईटोजन होनी चाहिए यह आपका प्रेलम से मैं कई बार प पिदूसर कहलाती है सीधा से कहने का मतलब हैं कि आपकी सरीर को आप सोचिए कि तीन रोटी की जिरूरी है आप पांत रोटी खा लीजे सम्दूलन बिगड़ जाएगा या नि बिगड़ेगा तो इससी तरह बाई में सब की एक सीमित मात्रा है इसमें कभी भी हेर फेर होता है यह थी बाई फिदूसर की शणी में आजाता है अगर बात करें हम लोग मुख बाई फिदूसर राईप फिदूसर कि तो इसमें कारवन मोनोउक्साइट कारवन टाय ओकसाइट मैथेन क्लोक्रोकारवन नाइटोजन ओक्साइड, ओजोन सीसा हाइडोकारवन, निलंबित कड़िये पदार्द मुकता PM 2.5 तथा PM आप देखेंगे 10, वाईव की दूसर की सरोतों की अगर बात करेंगी कहां से आखिरे होते हैं, तो जीवास मीधन की जलने से बाताबर्ड में, सल्फडाई ओक्साइ CO2 आदी गे से बीमुक्त होते हैं, ओटो मुबाइल और थर्वल पावर फिलाइट से नाइट्रोस ओक्साइड NO और नाइट्रोजन ओक्साइड NO2, कार्वन मनोप्साइड CO और नाइट्रे कमल HNO3 निकल दिये, उद्धेव ओटो मुबाइल सिधातु निकल आर्सेनिक सीसा आदी फिलोराइड और पिकास रासाइडिक दूंद आदी में विमुक्त होती हैं, सीमेंट उत्यव वान घरेलु इधन अनोत्यव निलंवित कड़किये बदात की सरोत हैं, सरकार का अगर मत और उपाय की बात करें, सरकार की तरफ से क्या उपाय किया जा रहे हैं, उनका क्या कहना है, तो सरकार के उसर पिछले तीन वरसों में बाई पिदूसन के स्तर को कम किया गया है, पंदन्तु इंडो गंगा छेतिकी स्तिती सामान नहीं है, दिल्ली सहत कई बड़े सहर इस समय पिदूसित हो चुके हैं, और बाई पिदूसन कपकंडे के संतरब में सरकार की कु कि अब देखते हैं के, नव दोर गा चल नहीं है, आप लोग देखते हैं के, कल दसेरा था लेकिन अभी भी रखी हुई है, अभी भी लेजे भी जे बज रहे हैं, थोड़ा अड़्यस्ट करिए, सब की अपनी भावनाय हैं, बाई पिदूसन बचाओ यह नेंतन अधीनियम 1981, अधीनियम के उद्देश की बात करें, तो पिदूसन में कमी रोख थाम और नेंतन, बाई पिदूसन को बाई पिदूसन की गुडवत्ता को बना रखना, बाई पिदूसन से बचाओ यह नें रोख थाम के लिए, बोर्ड की स्थाफना करना, यह कई बार अधीनियम क्या होता है डारेक्ट पूंच लेता है या पूंच लेगा कि बाई पिदूसन बचाओ एवं नेयंतर अधिनियम 1981 के उद्देश क्या है तो इन उद्देशों को भी याद रखना है आपको फिर आप सुनते होंगे केंदी है पिदूसन नेयंतर बोर्ड यही एक साम्विधिक संक् अधिनतर अधिन्ति नेयंतर अधिनियम 1041 के अधिन इससे शक्तिया नतर का शुम् 9 यन संविधान में होता है जैसे आपका आपका देखते हुआ है अप करे थिक हतके संविधान की है है तो आप पोग गिया जएक की泥 आप आपका संविधान की अच्छेद fällt एक निकाय तो आप एक निकाय कह लेए हैं और जिसका जो अधिनियम के द्वारा बनाय जाते हैं उन्हें आप लोग सम्विधिक संगठन कह देते हैं, निकाय कह देते हैं, तो आप बात करेंगे राष्टी वाई गुडवत्ता नेगरानी कारिकरम के बारें, बारत में केंदरी पिदुसन नेंकन गोड राष्टी वाई परिवेसी वाई गुडवत्ता नेगरानी कारिकरम नेम नौद देसों ही तुँ चलाया जाता है, परिवेसी वाई गुडवत्ता की स्तिती और रुजान निदारित करने के लिए, एन ए-ए-ए-क्युवेस के अनुपालन प्रापता लगाने के लिए, बात अरवमेनर में पिक्रिया को समझने के लिए, निवारक को सुधारात्मक उपाय करने के लिए, ठीक है, पर आप देखेंगे राष्टी के परिवेसी वाई गुडवत्ता पानत, ए-ए-ए-क्युवेस्ट, तो राष्टी के परिवेसी वाई गुडवत्ता मानिकों को, बास्वाई आधर बदेयार किया गया था, विश्वय डाइओकसाइड, नाइटोजेट डाइओकसाइड, फाइटीकूलर मेतर 10, पी अटेन, पाइटीकूलर मेतर 2.5, ओजोन, लेड, कार्मन आर्सेनिक, निकल, निकल, बेंजीन, अमोनिया और बेंजुपाइडीन साविल देश में राष्टी ये भाई गुडवत्ता सूचकांग की बात करें हम लोग तो देश के बड़ी सहनों भी पिदूसर के रियल टाइम मापन के उद्देश से इसे 2015 में लौच किया गया था यह आठ पिदूसर तत्नों जैसे PM 10 हो गया PM 2.5 हो गया नाइटोजन दाय ओक्साइड हो गया, ओजॉन, अमोनिया, सल्फर दाय ओक्साइड, कार्मन मोन ओक्साइड, लेड की आधार पर बायू गुडवत्ता की 6 सेनिया में बाटा गया है अच्छी की बाट करोंे तो 0 में छो सावन लूगा औही इस्तिती में, अगर 59 से 100 में जो सावन लूगा एस अन्तोष जड़क और 101 से 200 में 67 फिदूसर, खराब की बाट करें तो 201 से 300 में, बहुत खराब की इस्तिती बात करें तो 300 से 1 से 400 की वीच और गंभीर यानि कि सबसे गुरी इस्तिती की कबरिका हैं, तो 400 एक सी 500 की भी रखा जाता है, तो आपने देखा होगा, National Electric Mobility Mission Plant, यह Environment Friendly Hybrid Electric भाहनों के निर्माण के उत्देश से लाया गया था, जिससे यह 2020 तक एक तसमलों 5 पितिसत कारवन डायोकसाइट का उसजन रोका जा स आपने देखा होगा, UPPCS प्रेलम से मैं भी पूछा था कि इलेक्टोनिक बस जो भी बाहन नी थी, किस राजन इस तरह का बुष्चन साय था तो आपने देखा होगा दिलीने, तो आपने देखा होगा दिलीने, तो आप सुनेंगे राष्टी हरित पराधिकरन के बारे में आपने सुना होगा, इसका इसकी स्थापना राष्टी हरित पराधिकरन अदिनियव 2010 में की गई थी, या परयावन की रक्षा इतु भी स्थापित एक अर्ध नयाएक निकार है, फिर उज्जला योजना के बारे में भी सुना होगा आपने, इसके अंदर के रासोई गेस की उपलबदस्ता सुनिश्चित कर सरकार इंडोर पिदूसन को कम करने का प्रयास कर रही है, क्योंकि आप देखते हैं कि उज्जला योजना से कापी महलाओं कोई भी सुरक्षा हुई है, महला सब्सक्तिकरण को भी एक तरह से बड़ावा मिला हुए है, आप देखिए कि वो कापी अच्छी योजना रही है, तो आपने देखा हुए कि जनभागीतारी की आवस्ता है, यारी सीधा सकेने का मतलब है कि कोई अकेले कुछ नहीं कर सकता है, आज अगर आप कहें कि जो स्वक्षभारा तभीहा सफल रहा है कापी अच्छ तक, तो इसमें आपका सबसे सरकात द्वारा वाई पिदूसन को कम करने के उद्देश से विवन पर्यास किये गए, परन्तु अपेक्षित सफलता प्राप्त, अपेक्षित सफलता नहीं प्राप्त हो पाई, ओद्योग जगत बाहन घरेलू ही इंधन, पर आली जलाना इत्यादी अभीविदैनिक पिद अगर उपाये हैं, देखिए सब को रोका जा सकता है, कोई भी समस्या नहीं है, जिससे ना लड़ा जा सके, जिससे ना रोका जा सके, एक सीधा सा आप सोचिए कि पराली जलाते हैं, पराली कहने का मतलब ही कि आपकी फसल कट जाती है, उसके बार डूटे तूटे बचते है उसे आप लोग क्या करते हैं, जला देते हैं, इससे देखिए दो तीन नुकसान हैं, आपकी फसल में देखिए अंगली बार आप जब भी कोई फसल होएंगे, उसमें उत्पादन कम देखने को मिलेगा, दूसरा बायूपी दूसरा, तीसरा याद रखिए जो आपके एक त तरह से नुकसान पहुंचा देते हैं, इस जलाने वाले पिक्रिया, तो इसमें सीधा सा आप क्या कर सकते हैं, कि आप लोग क्या करिए, कि जैसे ही आपकी फसल कटती है, उसके बाद आप लोग कई मसीने आने लगी हैं, कि वो बोसा में बदल देखिए, छोटे-छोटे कारे के द्वार्य एक परीवतन करना होगा, नेजी वाहनों की स्थान पर शार्ज भाहनों का उपयोग, पराली को जलाने से बचना, बैक्षा रोबन, बनो की गटाई ना करना, घरेलो इन्हरylie का कम उपयोग करना, जनसंक्या नेंत्र करना, तो एक तरह असे यह आपको हम स कि याद भी बने रहेगी आपके पेड़ों के जरिये लाश्ट में क्या कह सकते हैं कि वायू की गुडबत्ता हमारे जीवन का महत्कुणादार है पर्यावण की महत्ता को ध्यार में रखते हुए माननिय उच्तम न्यालय ने इसे अंशिद 21 के जीवन के अधिकार में ब्याग ख्यायत किया है हमारे समुग बाबा आम्टे सुंदरलाल पहुगोडा विस्नोई समाज और चिपको अंदोलन जैसे कई उधारने जो पर्यावण ही तु जन भागिदार की महत्ता को सुनिच्छित करते हैं जन भागिदार पर्यावण को कम करने का अधिन्ध महत्त पूर य तो आप देखेंगे कि इस में सामानते हैं पिस्न पेपर जो थेड़ है पर्यावण इवर पारिस्तिकी इस से सम्मंदित आपका टोपिक था ठीक है तो यह बात और याद रखिए जो बेखतियों के नाम दिएगे इन्हें भी आप लोग डाल सकते हैं ठीक है इन क्या कर सकत हैं आंसर में समलित कर सकते हैं आप लोग यहीं करें ठीक है यहीं पॉइंट है इतना काफी आंसर इस तरह के पॉइंट निकाल के आप लोग लिख सकते हैं आराम से